हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का MSS3 नोटस में दोस्तों यदि आपने अभी तक हमें अनेकेडमी पर फॉलो नहीं किया है तो अनेकेडमी का लर्निंग एप प्लेश्टोर्ट से इस्टॉल करके आप हमें फॉलो कर लीजे डिस्क्रिशन बॉक्स में लिंक भी जो आपका जीवन कोशल प्रबंदन अवरिती से जो दस नंबर का यह टॉपिक है इससे जो इंपॉर्टन कुश्टन्स वनने वाले हैं और किस प्रकार के प्रस्ण आएंगे उसको हम इस वीडियो में सामिल किये हैं ध्यान से देखेगा वीडियो क्योंकि यह बहुत ही ज् पास तक देखेगा अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर कीजेगा शेयर कर दीजेगा चैनल पनाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करके बैल आइकन दबा लीजेगा चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए प्रस्ण आपका पहला यह है कि जीवन कोशल की विसेस्ता क्या और हाँ दोस्तों एक चीज़ और बता दें आप लोग हमारे टेलीग्राम गुरूप को भी जौइन कर लीजें वहां पे जैसे जो भी हमारे वीडियो से रहते हैं उसकी पीडिया फगरा वहां पे आपको दी दी जाती है तो टेलीग्राम गुरूप की लिंक आपको डिस्क होते हैं कि आखिर जीवन कोशल हम पढ़े कहां से क्या पढ़ें ऐसा होता क्या है बाल मनो विग्यान शिक्षण तो समझ में आता है लेकिन जीवन कोशल क्या है देखें मैं आपको बता दू जीवन कोशल का मतलब यह है कि जैसे कि आप जीवन में जो कार भी कर रहे हैं उस सिखाने का धंग अच्छे से नहीं पता होगा तो किसी भी बालक को आप सिखा नहीं सकते हैं यहीं होता है जीवन कौशल इसी से रिलेटेड आपके परिक्षा में प्रस्ण पूछे जाते हैं ठीक है तो चलिए अब इस टॉपिक के हम जल्दी से खतम करते हो बताते हैं आपक व्हती द्वारा उचित निर्णाय लेने की चंता ऐवं भावन्में संतुलन इस्थापित करने की कल्या क्या खेलाती है जिवन कौशल चैला है यह घय future अगला है कि आत्म जागरुकता का मुख्य तत्त क्या है आत्म जागरुकता मतलब होता है कि अपने अंदर की जागरुकता को जगाना यानि आत्म चिंतन करना तो इसका क्या मतलब हुआ स्वयम को जानना अच्छा सम्वाद सापित करना संबंदों को मजबूत बनाना या उप साथ इसका जो सही उत्तर होगा option D होगा यानि की आत्म जागरुकता का मतलब होता है स्वयम को जानना भी होता है अच्छा समवाद स्थापित करना भी होता है और संबंधों को मजबूत करना भी यह सभी आत्म जागरुकता होता है ठीक है इसके इंतरगत आता है सहान भूती क सब तो जानते हैं एक दूसरे से अपना क्या है सान भूति प्रकट करते हैं न कि दूसरे व्यक्ति की अनभूति को समझना भावनाओं को समझना परसानियों को समझना या उप्रयुक्त सभी तो सही उत्तर होगा जी हां आप जब किसी के दूसरे की व्यक्ति को अनभूति करे तो हम बात करेंगे यहां पर देखी जीवन कौशल की आशक्ता होती है पूर्ण विकास में पूर्ण विकास का मतलब है कि यदि आप किसी बालक या किसी व्यक्ति का पूर्ण विकास करना चाहते हैं तो जीवन कौशल की वहां बहुत अधिक आउशकता पड़ती है ठीक है चाहे वो यह वसाइक हो चाहे वो आपका चाहे स्क्षन से सम्दित हो हर प्रकार में काम आता है अगला है कि सकार आत्मक व्यवहार व्यक्ति की किस प्रकार मदद करता है आत्मबल द्वारा मनोबल ने होगा या इन में से कुछ नहीं होगा तो यहां का आपका जो सही उत्तर है और व्यार व्यक्ति की आत्मबल द्वारा मनोबल के द्वारा जो है प्रदर्शित होता है यह मदद करता है ठीक है कोश्चिन no.7 है कि दैनिक जीवन में निर्नाय लेने में मदद करना जीवन कौन सी विश्यस्ता है विश्लेशन आत्मक सोच या फिर आपका विश्लेशन आत्मक सोच या फिर आप्शन ए और वी दोनों या फिर आप्शन डीन में से कोई नहीं तो सैवन की बात करें सही उत्तर होगा यहां पी आपका जियां विश्लेशन आत्मक सोच दैनिक जीवन मे किस की पैचान होती है जीवन कोशल के महत्पूर अंगों कि जीवन कोशल के विक्तित्व कि जीवन कोशल के शान भूती किया और heap अगले प्रश्ञ पे निम् लिखित में से कौन सा सीखने के लिए अधिकतम रूप से प्रेडित करता है सफलता से बचने के लिए प्रेड़ना बहुत सरल तथा कठिन लक्षियों का चैयन करने की प्रवित्ती लच्छों को प्राप्त करने में व्यक्तिगर संतुष्टी या फिर वाहिकारक देखे सीखने का जो प्र दिंडी अर्धिक देखे भुहता है ऑसको यह उसको बहुत जादा दे दिया जाये उतना खार की वो उठा ही न पाय उस दंड का, तो इसलिए बालक के अनरूप ही दंड होना आवश्चक होता है। अगला है कि पुरसकारेवम दंड कैसे प्रेयरक हैं। सकार आत्मक स्वाभाविक प्रेयरक, कृत्रिम प्रेयरक या अर्जित प्रेयरक। देखिए पुरशकार रिवम दंड क्या है जन्मजात नहीं होते हैं जो जन्मजात नहीं होते हैं जो मनुश्यों के द्वारा बनाये जाते हैं वो आपके कृतिम प्रेरख के अंतर गताते हैं इस बात को याद रखेगा दंड देने से पहले किस विसाय में सोचना चाहिए प्रात के कारण दोनों का पता लगाना चाहिए फिर दंड देना चाहिए कोशनमर 13 है कि निर्देशन व्यक्ति के द्रिश्टी कोड़ों एवं उसके बाद के व्यभार को प्रभावित करने के उद्देश से स्थापित गतिशील परश्पर संबंदों का एक प्रक्रम है या कथन किसका है गुड का जोन्स का क्रो एंड क्रो का इन में से कोई नहीं यह आपका गुड लिखा है गुड यहां पर हो गया है तो ठीक है तो बताईए निर्देशन व्यक्ति के द्रिश्टी कोड़ों एवं उनके बाद की व्यभार को प्रभावित करने के उद्देश्य अस्थापित गतिशील परषपर संबून्दों का एक प्रक्रम है या काथन जो है दोस्तो किसका है आपसे कर इस प्रकार से प्रस्ट आ जाए तो आप लोग क्या कहेंगे जी हाँ आपका गुड ही है ठीक है अगला है कि प्रभावी नेत्रितु का गुण प्रभावी नेत् एंदर उसके लिए अजले उप्शन नमरेडी इस इस दा राइट एंसर अगला प्रस्चन है कि का मुख्य उद्देश क्या है चात्रका शार्षारीक विकास चात्रका सर्वांगिण, विकास या छात्रकी शार्षारीक विकास देखें कि वह आगे बढ़ सके तो कैसा लगा वीडियो जल्दी से कमेंट करके बताई वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा आज की वीडियो में इतने प्रस्न थे इंपॉर्टेंट थे अगला वीडियो भी जरूर आएगा उसके लिए आपको अधिक स श्कार धन्निवाद